iPhone XR में अगर हमें stopwatch open करना है तो हमें सबसे पहले क्लिक करना है सेटिंग पे। तो ये रहा सेटिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद हमको जाना है कंट्रोल सेंटर पे, तो ये रहा कंट्रोल सेंटर का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर दीजिए। कंट्रोल सेंटर में हमें बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, हमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ देखिए ये रहा stopwatch का ऑप्शन। अब इसके लेफ्ट हैंड साइड में जो प्लस साइन दिख रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए तो ये यहाँ से हट जाएगा और यहाँ देखिए ऊपर ऐड हो जाएगा। इसका मतलब ये ऐड हो चुका है। अब राइट साइड में यहाँ ऊपर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करिए और ये रहा stopwatch का ऑप्शन, इस पर क्लिक करते ही आपका stopwatch यहाँ से ओपन हो गया। अब इसको यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हैं। ओके।